Hello guys, CGPSC handwritten notes के यूट्यूब चैनल में मैं जागृति-साहू आप लोग का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग chhattisgarhi लैंग्वेज में आए हुए ACF के कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द क्रिया है? ए थोरकिन, बी स्नान, सी अगमजानी, डी ओसाना या ई इनमें से कोई नहीं। तो हमारा क्रिया क्या है? डी ओसाना क्या है? एक क्रिया है। नेक्स्ट देखते हैं, अरकट्टा का अर्थ है ए सड़क, बी गली, सी छोटा रास्ता, डी बड़ा रास्ता या ई इनमें से कोई नहीं। तो अरकट्टा का अर्थ होता है छोटा रास्ता, ठीक है, जिसे हम लोग शॉर्टकट कहते हैं, वो इसका अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हपटे बन के पथरा फोरे घर के सील का अर्थ है ए लड़ाई करना, बी किसी का गुस्सा किसी पर उतारना, सी जानबूझकर गलती करना, डी धोखा देना या ई इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा आपका बी किसी का गुस्सा किसी पर उतारना। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुआ हमर संगवारी के रचनाकार हैं A Tikendra Tikariha, B Lakhanlal Gupt, C Nand Kishore Tiwari, D Pyarelal Gupt या ई इनमें से कोई नहीं। तो हम सुआ हमर संगवारी के रचनाकार कौन है? लखनलाल गुप्त जी हैं। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पालेश्वर प्रसाद शर्मा की कृति सुसक झन कुर्री सुरताले निम्नलिखित में से क्या है? ए निबंध, बी उपन्यास, सी कहानी, डी महाकाव्य या ई इनमें से कोई नहीं। तो पालेश्वर प्रसाद शर्मा की कृति सुसक झन कुर्री सुरताले क्या है? उपन्यास है। ठीक है, क्या आएगा आंसर? उपन्यास। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, chhattisgarhi कारकों में कौन सा शब्द एक निश्चयार्थक का बोध कराता है? निश्चयार्थक का बोध कराता है। ए का, बी ला, सी हर, डी के या ई इनमें से कोई नहीं। तो हर जो है वो निश्चयार्थक का बोध कराता है chhattisgarhi कारक में। फिर हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित शब्दों में से समूहवाचक संज्ञा को पहचानिए। ए चाउर, बी डोली, सी पियास, डी बर्दी या इनमें से कोई नहीं। तो जो डी बर्दी है वो समूहवाचक संज्ञा है।
अब हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई पिल्ला में कौन सा समास है? ए तत्पुरुष समास, बी कर्मधारय समास, सी द्वंद्व समास, डी द्विगु समास या ई इनमें से कोई नहीं। तो माई पिल्ला कौन सा समास होता है? तो वो क्या होता है? द्वंद्व समास होता है। फिर नाइन्थ है, हीरालाल काव्योपाध्याय के chhattisgarhi व्याकरण का डॉक्टर ग्रियर्सन ने किस सन में छपवाया? ए सन 1703, बी सन 1890, सी सन 1900, डी सन 1901 या ई सन नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा सन आएगा हमारा? 1890 में छपवाया था। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडित सुंदरलाल शर्मा ने दुलरवा पत्रिका कहाँ से निकाला था? ए राजिम से, B Raipur, C Bemetara, D jail या ई इनमें से कोई नहीं। तो उन्होंने जेल से निकलवाया था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चरई में उपसर्ग क्या है? चरई में उपसर्ग क्या है? ए अ उपसर्ग या बी ई उपसर्ग, सी चर उपसर्ग, डी र उपसर्ग या ई इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर होगा। बारहवां क्वेश्चन देखते हैं, chhattisgarhi भाषा में पठान शब्द किस विदेशी भाषा से आया है? ए पश्तो, बी तुर्की, सी फारसी, डी अरबी या ई इनमें से कोई नहीं। पठान शब्द chhattisgarhi में क्या पश्तो से आया है, पश्तो विदेशी भाषा। फिर तेरहवा देखते हैं, हल का chhattisgarhi पर्याय। ए नांगल, बी नांगर, सी नकल, डी लांगल या ई इनमें से कोई नहीं। तो हल को chhattisgarhi का पर्याय क्या है? नांगर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रंधनी खोली किसे कहते हैं? ए है रंगने का कमरा, बी रसोई के लिए कमरा, सी है होली खेलने की जगह, डी चित्र बनाने का कमरा या ई इनमें से कोई नहीं। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा आपका? बी रसोई के लिए कमरा। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं, लमचोची किसे कहते हैं? ए लालची, बी लंबी चोंच वाली चिड़िया, सी चुप कराने की क्रिया, डी चना खाने वाली चिड़िया या ई इनमें से कोई नहीं। तो लमचोची किसे कहते हैं? लंबी चोंच वाली चिड़िया को कहते हैं। सिक्सटीन, लुरकी किसे कहते हैं? ए आभूषण, बी लौकी, सी दुबली पतली लड़की या डी लुढ़क जाने की क्रिया, इनमें से कोई नहीं। तो लुरकी आभूषण को कहते हैं। गाइज ये कुछ पुराने क्वेश्चंस है, इसलिए इसमें पांच ऑप्शंस है। अभी अब एग्जाम होगा तो चार ऑप्शंस ही आएंगे। ठीक है, थैंक यू।